नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय गौ माता। मैं आपको पंद्रह से सोलह litre per day milk capacity वाली सेकंड लैक्टेशन मुंदड़ी न, मुंदड़ी नस्ल की कजली आंखों वाली गौ माता, जो गिर में आपको बहुत ही रेयर देखने को मिले, चारों थन बराबर फिटिंग वाली एडर, बहुत ही शानदार गौ माता दिखा रहा हूँ। और ये बहुत ही हाइटेड है, मुंदड़े सींगों में है, यंग काऊ है, सेकंड लैक्टेशन है, ठीक है, और बहुत ही अच्छा मुठिया थन है, चारों थन बराबर है। और इसकी मैं आपको मिल्किंग का वीडियो दिखा रहा हूँ, तो बने रहें आप, मिल्किंग वीडियो देखें, आपको मज़ा आएगा, बहुत अच्छा लगेगा। Milking video by hand milking है। और हम्प देखो आप कितना खूबसूरत है, और हाइट में एक नॉर्मल गाय से बहुत ज़्यादा हाइट में गौ, गौ माता है इस साल की, इस महीने की, और इस छः महीने के अंदर सबसे हाइटेड गौ माता ये आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ। देखो आप इसकी खूबसूरती देखो गौ माता की, ज़मीन को टच करती हुई पूंछ। मिल्किंग वीडियो है, पूरा बाय hand milking है। देखिए आप इस वीडियो को, मज़ा आएगा। जी भैया, पहले हमने बच्चे को दूध पिलाया है, क्योंकि बाद में लोग कमेंट करते हैं कि बच्चों को दूध नहीं पिलाया, इसलिए पहले बच्चे को दूध पिलाया है और उसके बाद में मिल्किंग स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। और आपको एक थन और दे दे बच्चे के मुंह में। मेरे पुराने वीडियो जितने भी है ना, उस पर लेडीज़ आती है ज़्यादातर। आज भी एक पूजा दुबे नाम से लड़की आई थी, तो उसने आके, आप लोग पापी हो, आप इसके हिस्से का दूध पी जाते हो, ये वो वो। हमारे ज़्यादातर वीडियो की इसके ही वीडियो होते हैं जो कि हमारे कोई यूज़ की नहीं है। हमारे तो घोड़े पीते हैं, चाहे घोड़े पियो चाहे गाय के बच्चे पियो, हमें इस दूध का लालच होता भी नहीं है। लेकिन बहुत से लोग होते हैं जो कमेंट करते हैं कि भैया आपने देखो धारे कितनी मोटी मोटी है, देखो बिल्कुल गोल धारे मोटी मोटी, ठीक है। तो लोग आप कमेंट करते हैं, अब कमेंट करने वाले को कौन रोक सकता है, करेंगे कमेंट। पर हमारा ये रहता है कि हम कभी भी, हम ब्रीडर भी हैं और सेलर भी हैं। हम किसान के तरह दूध नहीं दूध निकाल सकते, हमें बच्चा तैयार करके रखना पड़ता है, हमें गाय तैयार करके रखनी पड़ती है, तो हम कभी भी बच्चों को भूखा नहीं मार सकते। हमारे ये पता नहीं है कब कस्टमर आ जाए, बच्चा देखे तैयार है, हेल्थ में है नहीं है, इसलिए ऐसा तो है नहीं कि हमें इसको घर पे रखना है, दूध का लालच है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम हमेशा बच्चे के लिए दूध छोड़ते हैं। और मैं तो ब्रीडर हूँ, मैंने तो सुल्तान, रॉबिन स्टार, ऐसे बहुत से बच्चे तैयार किए। मैंने गोमती तैयार की, गोमती की बेटी तैयार की, गोमती की बेटी का भी डिलीवरी होने वाला है, सात महीने की प्रेग्नेंट है। मेरे घर में पैदा होके उसकी माँ, उसकी उसकी नानी, और अब वो बच्ची मेरे घर पे पैदा होके डिलीवरी पे आ गई है। तो जब कोई आदमी ब्रीडिंग में लाइन में चला जाता है ना, तो उसके पास दूध की अहमियत नहीं होती है। ये छः लीटर की बाल्टी भर चुकी है, आप देख रहे हो, और इसको बारह लीटर वाली बाल्टी में खाली की जाएगी। कर दे अक्कू खाली।
और ये धार हम इसलिए देते हैं कि जब गाय का फर्स्ट मिल्किंग होता है तो थनों में दर्द रहता है, क्योंकि बड़े दिनों से थन खाली नहीं होते हैं, तो थन टाइट होए हुए रहते हैं, तो गाय को दर्द रहता है, तो गाय के हिलने के, दूध नहीं निकलाने के चांस बनते हैं। तो उस टाइम में यदि आप बच्चे के ऊपर धार डाल रहे हो और बच्चे को गाय चाट रही है तो फिर ये चांस ख़त्म हो जाता है कि गाय हिलेगी, डुलेगी या नाचेगी या लात मारेगी, ये ये चांस ख़त्म हो जाते हैं। इसलिए ज़्यादातर लोग जब हमसे पूछते हैं कि भैया फर्स्ट टाइमर बचिया मिल्किंग नहीं करवा रही तो क्या करें, तो मैं बोलता हूँ धार डालो। लेकिन धार डालने से हरियाणा वाले धार डालने से खिलाफ रहते हैं, क्योंकि हरियाणा में जो देसी नस्ल की गाय होती है वो थन पकड़ के दूध पीने लग जाती है। पर मेरे चौदह पंद्रह साल के एक्सपीरियंस के अंदर मैंने कभी गिर गाय को थन पीते हुए नहीं देखा। कोई गिर में कोई राठी मिक्स हो गई, कोई साहिवाल मिक्स हो गई, कोई हरियाणवी मिक्स हो गई तो वो थन पकड़ सकती है। बाकी मैंने प्रोप या रेड सिंधी मिक्स हो गई तो पकड़ सकती है। बाकी जो प्योर काठियावाड़ी या प्योर गिर गाय है जो है, उनके अंदर मैंने कभी ये कंप्लेंट नहीं सुनी। ये हाइट में बहुत ज़्यादा है, इसलिए गाय के पैर कट रहे होंगे, कभी ऊपर से कमर कट रही होगी, ये फ्रेम में नहीं आ पा रही है, जबकि मैं बहुत दूर बैठा हूँ फिर भी गाय फ्रेम में नहीं आ पा रही है। देखो मैं कितनी दूर बैठा हूँ, ये देखो मैं बहुत दूर बैठा हूँ इस गाय से, लेकिन ये फ्रेम में ही नहीं आ पा रही, ठीक है। तो गाय की हाइट ज़्यादा है, ठीक है। और मेरा बताने का रीज़न ये था कि गिर नस्ल में एक तो लात मारने की आपको नहीं मिलेगी, बड़े ही शांत स्वभाव की नस्ल होती है गिर। और जो लेडीज़ों ने, जो वुमेन फार्मिंग हुई है, जो लेडीज़ों ने फार्मिंग की है या जिन लेडीज़ ने डेयरी चलाई है, तो उनकी जो सफल डेयरी फार्म है, जो उनका ऑर्गेनिक डेयरी फार्म है, जो उनका ए टू डेयरी फार्म है, वो या गुजरात से या दिल्ली से, नोएडा से, या फिर आप या हरियाणा के आसपास के एरिए में या पंजाब में, जो पंजाब में तो शायद लेडीज़ नहीं है, बाकी ये आप उत्तराखंड देख लीजिए, आप उड़ीसा देख लीजिए, जहाँ पे भी यूपी में बहुत सी जगह है, तो जहाँ पे लेडीज़ ने, या गुजरात में बहुत सी जगह है, लेडीज़ ने जो डेयरी फार्म में अपनी सफलता दिखाई है वो गिर गायों के पीछे ही दिखाई है। क्यों गिर गायें लेडीज़ को संभालने में परेशानी नहीं आती और लेडीज़ के साथ बड़ी फ्रेंडली होके ये गाय रह जाती है। धार दे अक्कू गाय को, तो इनके इनको यदि ये कुछ टाइम के लिए अग्रेसिव हो भी जाए नई जगह जाके, तो बड़ी जल्दी ही वापस अपनी अक्कू धार दे गाय को, तो अपनी जगह पे आ जाती है, ठीक है। तो ये आप बस इसको इतना सा चाहिए, चाहे आप खाने को कम दे दो, चाहे आप अपने वहाँ की नई डाइट दे दो, बस इसको थोड़ा सा हाथ फेरें इसके गल कंबल पे, थोड़ा सा इसके हम्प पे, थोड़ा इसके सर पे हाथ फेरते रहें, तो ये आप लोगों के बहुत ही अच्छी सेट हो जाएगी। और ये देखो आप छः लीटर की दूसरी बाल्टी है, नाप भी ले लीजिए, नपा वाला आज दूध, ठीक है। तो ये छः छः लीटर की दो बाल्टी भर के खाली हो चुकी है। इसकी एडर इतनी बड़ी नहीं है कि आपको लटकती हुई दिखे या आपको ऐसा कुछ दिखे, लेकिन इसकी एडर में दूध बहुत अच्छा है, ठीक है। ये बारह लीटर की बाल्टी भर चुकी है, ठीक है। अब ज़्यादातर लोग देखते होंगे टूटी हुई बाल्टी यूज़ करते हैं या ये ख़राब बाल्टी यूज़ करते हैं, तो ये जो डिलीवरी के बाद जो तीन दिन तक मिल्क होता है ना, इसके अंदर हम हमारे दूध वाले बर्तन यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि ये दूध या तो हमारे घोड़ों को पीना होता है या फिर हमारे डॉग्स पीते हैं या बच्चे पीते हैं, तो ये बाल्टियाँ ही हम उनके आगे रख देते हैं। इसलिए ये बाल्टियाँ को टूटी हुई जो हमारी रिजेक्टेड बाल्टियाँ होती है ना, वही यूज़ करते हैं इसके अंदर। जो मिल्किंग के अंदर जो हम बाल्टी यूज़ करते हैं ना हमारे घर के लिए, वो मजबूत और साफ़ और सुथरी और पूरी अच्छी तरीके की होती है, ठीक है।
ये देखो किला
ये देखो फर्स्ट मिल्किंग है, कीला है, जर पड़ी, जर भी मैं आपको इसी वीडियो के माध्यम से दिखाता हूँ, और जर को देखकर आपको अंदाज भी लग जाएगा कि कितनी ही कितनी ताज़ा ब्याई हुई गाय है ये, ठीक है, ठीक है।
नाप ले रे
और आपने देखा होगा, मैंने भी देखा है यूट्यूब पे एक वीडियो, किसी कस्टमर ने भेजा था मेरे को कि भैया ये देखो, ये जो दूध नाप रहे हैं ये उंगलियां डाल के नाप रहे हैं, ये देखो आप इसको देख के अंदाज़ा लगा सकते हो, ये प्रेजेंटा है, आगले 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 रख नीचे, ये प्रेजेंटा है।
अगले
तो आप देख सकते हैं कि कोई भी तरीके से मेरा दूध रोका हुआ या जो लोग डाउट करते हैं वो वाला काम नहीं है, बिल्कुल ताज़ा है। तो आप देख सकते हैं।
लड़खड़ाते हुए बच्चा है चलने में,
और बच्चा भी आप देखो ये लड़खड़ाएगा, सीधा चल नहीं पाएगा। देखो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, लाइए बच्चे को, ये देखो, छोड़, ये देखो आप, ये अपनी माँ को भी नहीं पहचान पा रहा, इतना हल्का बच्चा है, ठीक है। ये देखो आप, ये देखो, तो ठीक है। और ये दूध नहीं दिखा दे भाई, नाप दे।
नाप लीटर नाप
पंद्रह से सोलह लीटर मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बोल दिया था आपको कि पंद्रह से सोलह लीटर पर डे की दूध वाली गाय है। और अभी ये जो बाल्टी आएगी काम में, तो ये हमारे मिल्किंग वाली बाल्टी है, इसमें हम मिल्किंग करते हैं जो, ठीक है। बाकी ये कीला, हम कीले वाली आधा लीटर का बाट नाप है और ये कीले वाली बाल्टी है, ठीक है।
आधा लीटर का नाप है।
ये झाग को हटाया जा रहा है, फोक को हटाया जा रहा है और दूध को दिखाया जा रहा है आपको। एक सेकंड चालू रखो, मैं दिखाता हूँ।
ठीक है, नापो भाई।
एक, देख लो आप रंग।
एक बिल्कुल येलो कलर का है क्योंकि ये कीला है, फर्स्ट मिल्किंग है ये।
दो,
दो,
तीन,
तीन,
चार,
चार,
पाँच।
पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और ये अट्ठारह। जो फोग मान लो, बच्चे को मान लो, जो फोग को मान लो, लेकिन पंद्रह लीटर दूध की कंफर्म गौमाता है ये, ठीक है, देख सकते हैं आप।
बच्चे को।
और ये बिल्कुल इसकी ताज़ा जर, और कोई दूध रोका हुआ या टोका हुआ या कुछ भी नहीं है। पंद्रह लीटर दूध की कंफर्म गौमाता है, क्योंकि हाइट बहुत ज़्यादा है, पीछे की गायें देखो छुप जाती है इसको जब ये खड़ी होती है, ठीक है। तो ये बहुत हाइटेड गौमाता है।